Good morning friends, welcome back to my channel the Smart Learning Steps presented by Ashish Sharma. और आज मैं आपके लिए एक न्यू स्टोरी एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। ये स्टोरी है The_Fifth_Golden_Ticket। Fifth golden ticket क्या है स्टोरी के अंदर? जैसे कि आपको नाम से भी पता चल रहा है कि कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो टिकट से टिकट है, यानी कि कहीं एंट्री का टिकट या कुछ ऐसा स्पेशल टिकट। अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। यस, इसमें टिकट का कैरेक्टर, मतलब जो टिकट है बहुत इम्पॉर्टेंट है और किसको मिला है, क्या है, उससे क्या मिलने वाला है, ये सारी चीज़ें आपको तब पता चलेंगी जब आप इस स्टोरी को पूरी सुनेंगे। ये बहुत ही अच्छी स्टोरी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एक बच्चा है इसके अंदर जो, अ, इस, अ, टिकट से कनेक्टेड है। इस स्टोरी को लिखा है Roald Dahl ने। और कौन वो बच्चा है, कैसे उसे टिकट मिला, क्या है उस टिकट का रिलेशन, उससे उसे क्या बेनिफिट होने वाले हैं, काफ़ी सारी क्वेरीज होंगी आपकी और वो सब शॉर्ट आउट होने वाली हैं जब आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम ये new story The_Fifth_Golden_Ticket, जो है किससे रिलेटेड, class_4 की। तो let's start with the gold fifth golden ticket. So यहाँ एक आप पिक्चर देख सकते हैं। ये पिक्चर है जिसमें बच्चा है, स्माइल कर रहा है और उसके हाथ में एक टिकट है। ये बच्चा है चार्ली, जिसने गोल्डन टिकट जीता है और सारी स्टोरी इस टिकट से रिलेटेड है। तो चलिए स्टोरी को हम स्टार्ट करते हैं। And an 11 years old boy named Charlie Bucket wants to win a golden ticket. एक 11 साल का लड़का जिसका नाम चार्ली बकेट है, वो एक गोल्डन टिकट जीतना चाहता था। This will allow him to visit the marvellous chocolate factory owned by the mysterious Willy Wonka. Charlie ने एक गोल्डन टिकट जीता है जो अलाउ करता है कि उस टिकट की हेल्प से जो चार्ली है विली वोंका, जो चॉकलेट फैक्ट्री के मालिक हैं, उनकी फैक्ट्री में जा सकता है। Only 5 lucky children will get to visit the factory. सिर्फ 5 ही वो लकी बच्चे होंगे जो उस फैक्ट्री में विजिट कर सकते हैं। And who after all would not want to visit a factory full of chocolate. ऐसा कौन है जो भाई चॉकलेट फैक्ट्री में नहीं जाना चाहेगा। Let us read to find out if he go the ticket, he got the ticket और नॉट। तो चलिए अब हम ये जानते हैं कि क्या चार्ली को वो टिकट मिला था या नहीं।
Charlie burst through the front door shouting mother mother mother. Charlie बहुत तेज़ी से तूफानी स्पीड में आता है, गेट खोलते हुए बोलता है mummy mummy. Mrs Bucket was in the old grandparents room serving them their evening soup. और उस वक्त चार्ली की जो मदर होती हैं मिसेस बकेट, वो ओल्ड ग्रैंड पेरेंट्स के रूम में होती हैं और उन्हें इवनिंग सूप दे रही होती हैं। इस स्टोरी में चार्ली के फोर ग्रैंड पेरेंट्स हैं, two old grandmother and two old grandparents. तो उस वक्त वो उनकी टेक केयर कर रही होती हैं, उनको इवनिंग सूप देती हैं जब चार्ली चिल्लाते हुए घर में आता है। मदर, ये चार्ली। चार्ली चिल्लाते हुए बोलते हैं mummy, rushing in on them like a hurricane. तो वो सबको मतलब कंसंट्रेट उसके ऊपर करते हुए चिल्लाते हुए बहुत तूफानी स्पीड में आते हुए सबके सामने बोलते हैं देखो आई हैव गॉट इट, कि मुझे मिला है द लास्ट गोल्डन टिकट, ये आखिरी गोल्डन टिकट है, इट्स माइन और ये मेरा है। I bought two bars of chocolate and the second one had the golden ticket and there were crowd of the people all around me wanting to see it and I ran all the way home and here I am. Charlie बोलते हैं कि मैंने टू चॉकलेट्स बार लिए थे और दूसरी में मुझे ये गोल्डन टिकट मिला और जैसे मुझे ये टिकट मिला वहाँ पे जितनी भी लोगों की भीड़ थी सब मेरे पास आके खड़े हो गए, सबने मुझे कवर कर लिया, सब उस टिकट को देखना चाहते थे जो मैंने जीता था। और मैंने फटाफट से क्या किया, मैं वहाँ से भागकर अपने घर आ गया, यहाँ पर आ गया। It's the fifth golden ticket mother and I have found it. ये फिफ्थ गोल्डन टिकट है मम्मी जो मुझे मिला है। Mrs. Bucket simply stood and stared while the four old grandparents dropped their spoons with a clatter, with a clatter and the froze against their pillows. Mrs Bucket simply चुपचाप वहाँ खड़ी रहती हैं और उसको देखती रहती हैं, जबकि और फोर जो चार्ली के ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं उनके हाथ से उनका स्पून गिर जाता है और वो सब मतलब फ्रीज हो जाते हैं, मतलब सब शॉक्ड होके देखने लगते हैं चार्ली की तरफ। For about the ten second there was absolute silence in the room. और दस सेकेंड के लिए कमरे में बिल्कुल शांति हो जाती है, कोई कुछ भी नहीं बोलता, सब चुपचाप चार्ली को देखते रहते हैं। Nobody dare to speak or move. कोई भी ना तो बोलता है और ना ही मूव करता है, ना ही हिलता है, सिर्फ सब चार्ली को देखते रहते हैं। It was a magic moment. Then very softly Grandpa Joe said, You are pulling our legs, Charlie, are not you. You are having a little joke. तब चार्ली के ग्रैंडफादर ग्रैंडपा जॉय वो बोलते हैं कि तुम्हें हमारे साथ इस तरह से मजाक नहीं करना चाहिए, तुम मजाक क्यों कर रहे हो?
I am not, cried Charlie. Charlie बोलते हैं, नहीं, मैं मजाक नहीं कर रहा। Rushing up to the bed and holding out the large and the beautiful golden ticket for him to see. फिर चार्ली क्या करता है कि टिकट को, टिकट उसके हाथ में होता है और वो टिकट को, आ, हाथ में लेकर बेड पे चढ़ जाता है और सबको दिखाता है कि देखो मैंने टिकट, आ, जीता है। Grandpa Joe leaned forward and took a close look. तो जो ग्रैंडपा होते हैं बहुत पास जाके झुक के उस टिकट को बहुत क्लोज से पास से देखते हैं। His nose almost touching the ticket, the other watch him waiting for the verdict. वो इतनी पास जाके, इतनी क्लोजली जाके उस टिकट को देखते हैं कि ग्रैंडपा जोय का नोज तक भी उस टिकट से टच हो जाता है और बाकी जितने भी वहाँ पे ओल्ड पेरेंट्स होते हैं वो सब ग्रैंडपा जोय के डिसीजन का वेट करते हैं कि ये कंफर्म करके बताएं कि क्या सच में चार्ली ने टिकट जीता है या ये मजाक कर रहा है। Then very slowly with a slow and the marvelous grin spreading all over his face, Grandpa Joe. तब बहुत धीरे से हल्की सी चेहरे पे स्माइलिंग फेस के साथ वो अपने सर को स्प्रीड करते हैं, मतलब घुमाते हुए वो घुमाते हैं, स्प्रीड करते हैं और उनके फेस पे, चार्ली के ग्रैंडफादर के फेस पे एक हल्की सी लिटिल बिट स्माइल आती है, जिससे पता चलता है कि चार्ली ने सच में गोल्डन टिकट जीता है। Grandpa lifted his head and looked straight at the Charlie. फिर ग्रैंडपा जो होते हैं वो अपना सिर हिलाते, हिलाते हैं और चार्ली की, की तरफ देखते हैं, मतलब वो अपना रिएक्शन बता देते हैं कि यस चार्ली ने टिकट जीता है। The colour was rushing to his cheeks and his eyes were wide open. उनके जो कलर, चीक्स का कलर था वो रशिंग करने लगा था, मतलब एक शाइन आ गया था। उनकी जो आंखें थी बिल्कुल अच्छे से ब्रॉडली उन्होंने ओपन कर लिया था, आंखों में शाइनिंग थी, फेस में मतलब हैप्पीनेस था, shining with the joy, and in the center of the each eye, right in the very center, in the black pupil, a little spark of the wild excitement was slowly dancing. उनके दोनों आंखों के बीच में जो सेंटर पॉइंट होता है जिसे हम बोलते हैं पुतली, उसमें भी आप उनमें शाइनिंग आ गई थी और बहुत वो चीयर हो गए थे और धीरे धीरे अब उन्होंने स्लोली स्लोली डांस करना शुरू कर दिया था एक्साइटमेंट में। सडनली, अचानक से, with no warning whatsoever, he threw up his arms and yelled, Yippee! तो बिना कुछ सोचे उन्हें पता ही नहीं था कि कब उन्होंने अपने हाथ को, अ, फ्री कर दिया और बहुत ज़ोर से वो, अ, चिल्लाते हुए बोले, मतलब एक्साइटेडली चिल्लाते बोले, yippee.
And the same time his bowl of the soup went flying into the face of the Grandma Josephine and in no in a one fantastic leap. और तभी जब उन्होंने अपने हाथों को फैलाया तो उनके हाथ में जो उस टाइम सूप था, वो सूप का जो बाउल था वो जाके चार्ली की ग्रैंडमा जोसेफाइन के फेस पर लगा, और जो कि बहुत अच्छी फैंटास्टिक लीप थी। This old fellow of the 96 and a half who had not been out of the bed these last 20 years jumped onto the floor and started doing a dance of the victory in his pajama. और वो, ओल्ड मैन जो 96 एंड हाफ ईयर्स का है, जो 20 ईयर्स से बेड से उठा भी नहीं था, वो जंप कर रहा है फ्लोर पे, डांस कर रहा है अपने पजामे में ही। यिप्पी, ही शाउटेड। तभी जो चार्ली के, ये देखिए आप पिक्चर में भी देख सकते हैं, यहाँ पे एक साइडली भाग रहे हैं और उनके हाथ से बाउल गिर रहा है और वो बाउल एक जो ब्लू कलर की एक ओल्ड ग्रैंड मदर है उनके फेस पे जाके लग रहा है। तो ये पोजीशन से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। बस वो एक्साइटली बोलते हैं यिप्पी, मज़ा आ गया, three cheers for Charlie, hip hip hooray. तो ग्रैंडपा को जब ये कंफर्म हो जाता है कि चार्ली ने सच में टिकट जीता है तो उनकी एक्साइटमेंट लेवल तो चार्ली से भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। At this the point the door open and Mister Bucket walked into the room. तभी क्या होता है, तभी दरवाज़ा खुलता है और मिस्टर बकेट कमरे के अंदर आते हैं। मिस्टर बकेट चार्ली के father. He was cold and tired and he looked ill. उन्हें ठंड लग रही है, वो बहुत थके हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि शायद जैसे वो बीमार हैं। All day long he had been shovelling snow in, in the street. आज पूरे दिन उन्होंने सड़क से बर्फ़ को हटाया था, तो जिस वजह से बहुत हार्डवर्क करने की वजह से वो थक गए हैं। What's going on here, यहाँ पे क्या हो रहा है? It did not take them long to tell him what had happened. उन्हें बताने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा किसे, ग्रैंडपा जॉय को। जब चार्ली के फादर ने बोला कि यहाँ पे ये सब क्या हो रहा है, क्यों ये शोर हो रहा है, तो ग्रैंडपा ने बहुत स्पीड से फुर्ती के साथ बता दिया कि आज क्या हुआ है। I don't believe it, he said, it is not possible. और ये बात सुनने के बाद कि चार्ली ने वो टिकट जीता है, तो चार्ली के फादर को बिलीव नहीं होता, वो बोलते हैं मुझे विश्वास नहीं हो रहा, ये पॉसिबल ही नहीं है। Show him the ticket Charlie, shouted grandpa Joy. तो जो चार्ली के ग्रैंडफादर होते हैं वो चार्ली से बोलते हैं, चार्ली अपने फादर को टिकट दिखाओ। Who was still dancing around the floor in his striped pajama, जो अभी भी अपने स्ट्रिप पजामे में फ्लोर पे, फर्श पे डांस कर रहे थे। Show your father the fifth and the last golden ticket in the world. Charlie अपने फादर को इस वर्ल्ड का fifth and the last golden ticket दिखाओ जो तुमने जीता है।
Let me see it Charlie, Mister Bucket said. Mister Bucket Charlie से बोलते हैं हाँ हाँ मैं देखता हूँ। Collapsing into a chair and holding out his hand, chair पे बैठते हुए और अपने हाथों को अनहोल्ड करते हुए, मतलब हाथों को हम जब फोल्ड करके बैठते हैं तो उसको अनफोल्ड करते हुए वो बैठते हैं। It was a very beautiful thing this golden ticket. तो वो बोलते हैं कि ये तो बहुत ही सुंदर चीज़ है, मतलब ये जो टिकट है बहुत सुंदर है। Having been made so it seemed from the sheet of the pure gold hammered out of almost to the thinner of paper. ये जो गोल्डन टिकट है ये प्योर गोल्ड हैमर्ड का बना हुआ है जो कि बहुत ही थिनर पेपर से तैयार किया गया है। On one side of it printed by some clever method in jet black letters. और इस टिकट की दूस एक साइड पर कुछ मेथड में लिखा हुआ है जो कि जेट ब्लैक लेटर्स में लिखा हुआ है, जो है एक इनविटेशन, और वो इनविटेशन है कंपनी के मालिक मिस्टर वोंका की तरफ से, Mrs sorry mister Willy Wonka जो चॉकलेट फैक्ट्री के ऑनर हैं। उन्होंने पांच गोल्डन टिकट रिलीज़ किए हैं और जो बच्चे वो टिकट जीतते हैं उनका वो welcome करते हैं अपनी चॉकलेट फैक्ट्री में। और उन्होंने कुछ यहाँ पे बताया है बच्चों के लिए और कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो सारी चीज़ें उन्होंने उस टिकट पर मेंशन की हैं। रीड it aloud, ज़ोर से पढ़ो, सेड ग्रैंडपा जॉय। ग्रैंडपा जॉय बोलते हैं चार्ली के फादर से कि जो टिकट पे लिखा हुआ है सबको ज़ोर से पढ़ के सुनाओ रूम के अंदर। Climbing back into bed again at last, फिर से बेड पे वो क्लिम्बिंग कूदते हुए बेड पे बैठ जाते हैं और बोलते हैं कि इस कार्ड पे जो भी लिखा हुआ है वो पढ़ के सबको सुनाओ। तो तभी मिस्टर बकेट अपनी चेयर पे बैठे हुए हैं, उन्होंने अपने हाथ में कार्ड को ले लिया है और अब वो उस कार्ड को बहुत ध्यान से देखते हैं। Mister Bucket held the lovely golden ticket up close to his eyes. Mister Bucket के हाथ में वो लवली गोल्डन टिकट है जो बिल्कुल उनकी आंखों के बहुत पास है। His hand were trembling slightly, उनके जो हाथ हैं वो कांप रहे हैं। And he seemed to be overcome by the whole business, और ये सोच रहे हैं कि शायद मैं ये बहुत बड़ा बिजनेस इससे कर सकता हूँ, मतलब बहुत बड़े बिजनेस जैसी उनको फीलिंग आ रही है जब उन्होंने अपने हाथ में उस कार्ड को लिया है। He took several deep breath, वो बहुत गहरी गहरी सांसें लेते हैं। Then he cleared his throat and said, all right, I will read it, here we go. फिर बाद में वो अपना गला साफ करते हुए बोलते हैं ठीक है अब मैं इस कार्ड को पढ़ूंगा, देखते हैं कि हम कहाँ, मतलब हमें कहाँ जाना है।
ग्रीटिंग टू यू, आपको बहुत सारी blessing. The lucky finder of this golden ticket from Willy Wonka. यहाँ पे विली वोंका ने सबसे पहले लिखा हुआ है कॉन्ग्रेचुलेशन कि आपने ये Golden Ticket जीता है। I shake you warmly by the hand, मैं आपको बहुत दिल से आपको शेक करता हूँ। Tremendous things are in store for you. Store में, स्टोर मतलब चॉकलेट फैक्ट्री में आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आपका वेट कर रही हैं। Many wonderful surprise await you, बहुत अच्छी अच्छी वंडरफुल सरप्राइजेज हैं आपके लिए। फॉर नाउ, अभी के लिए, I do invite you to come to my chocolate, uh, to come to my factory and to be my guest for one whole day. अभी मैं आपको इनवाइट कर रहा हूँ अपनी फैक्ट्री में आने के लिए, जिसमें आप पूरा एक दिन मेरे मेहमान होंगे मेरी चॉकलेट फैक्ट्री के अंदर। You and all the other who are lucky enough to find my golden ticket. आप और वो चार लकी बच्चे जिनको मेरा Golden Ticket मिला है। आई विली वोंका, मैं Willy Wonka will conduct you around the factory myself, showing you everything that there is to see, and afterward when it is time to leave, you will be escorted home by a procession of the large truck. फिर विली वोंका बोलते हैं कि जब आप मेरी फैक्ट्री में आएंगे तो आप वहाँ पे हर चीज़ को देखेंगे, जो चीज़ें वहाँ पे हैं आप उनको देख सकते हैं, और पूरा एक दिन वहाँ पे स्पेंड करने के बाद जब आप अपने घर जाएंगे तो आपको मैं प्रॉमिस करता हूँ तो आपके साथ बहुत सारे ट्रक जाएंगे, बड़े-बड़े ट्रक जाएंगे, जिसके अंदर बहुत सारी क्या होंगी, कॉमन सी बात है भाई, जब चॉकलेट फैक्ट्री से जाएंगे तो चॉकलेट से होंगी। These truck I can promise you will be loaded with enough delicious eatables to last, eatables to last you and your entire household for many years. और मैं आपको ये वादा करता हूँ कि जब आप यहाँ से जाएंगे पूरा एक दिन एंजॉय करने के बाद, तो आपके साथ बहुत सारे बड़े-बड़े ट्रक जाएंगे जिसके अंदर बहुत अच्छी अच्छी चॉकलेट्स होंगी खाने वाली, जिसे आप और आपकी पूरी फैमिली कई सालों तक खा सकते हैं। If at any time thereafter you should run out to supplies, you have only to come back to the factory and show this golden ticket. और जब कभी भी बाद में आपका कभी भी आपको चॉकलेट्स का मन करे तो आप मेरी फैक्ट्री में आ सकते हैं, बस आपको ये Golden Ticket दिखाना होगा। And I shall be happy to refill your cupboard with whatever you want. और मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि मैं आपको फिर से चॉकलेट दूंगा जो आप चाहते हैं, जिससे आपका कबर्ड मतलब जिससे आपका अलमीरा फुल हो जाए।
एक second, now okay. In this way, इस तरह से you will be able to keep yourself supplied with the tasty morsels for the rest of your life. तो इस तरह से आप बहुत सारी अच्छी अच्छी चॉकलेट अपनी लाइफ में खा सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं। But this is by no mean the most exciting thing that will happen on the day of your visit. लेकिन इससे भी अच्छी चीज़ होने वाली है उस दिन जिस दिन आप आएंगे। I am preparing the other surprise that are even more marvelous and the more fantastic for you and for all my beloved golden ticket holders. मैं आपके लिए और उन चार गोल्डन टिकट जीतने वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छे अच्छे सरप्राइजेस प्लान कर रहा हूँ एंड आपको वो सब बहुत पसंद आएंगे। जस्ट वेट एंड सी, बस इंतज़ार करो और देखो। And now here are your instructions. और अब आपके कुछ यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस हैं। The day I have chosen for the visit is the first day in the month of February. आप किस दिन आएंगे? आप मेरी फैक्ट्री में आएंगे फरवरी के फर्स्ट डे, यानी कि फर्स्ट ऑफ फरवरी को आपको मेरी फैक्ट्री में आना है। On this day and no one another, no sorry, on this day and on no other. सिर्फ उसी दिन आएंगे, उसके अलावा और किसी दिन नहीं आएंगे। You must come to the factory gate at the ten o'clock sharp in the morning. आपको करेक्ट सुबह के दस बजे चॉकलेट गेटरी, चॉकलेट जो फैक्ट्री का गेट है, दस बजे आपको करेक्ट वहाँ पहुँच जाना है। डोंट बी लेट, आप लेट मत होना। And you are allowed to bring with you either one or the two members of your own family to look after you and to ensure that you don't get into mischief. और जब आप चॉकलेट फैक्ट्री आएंगे तो आप अपने साथ अपनी फैमिली के एक या दो मेंबर को साथ ला सकते हैं, बट आपको ये इंश्योर करना होगा कि आप कुछ भी गलत या मिसचीफ नहीं करेंगे। वन मोर थिंग, एक और चीज़, be certain to have this ticket with you, otherwise you will not be admitted. Sign Willy Wonka. और एक और बात आपको ध्यान रखनी है, जब आप चॉकलेट फैक्ट्री में आएंगे तो आपके पास उस टाइम गोल्डन टिकट होना चाहिए, अदरवाइज़ अगर आप टिकट लेकर नहीं आएंगे तो आपको फैक्ट्री में एंट्री नहीं मिलेगी। तो ये सारे इंस्ट्रक्शंस थे जो विली वोंका ने अपने उस गोल्डन टिकट पे मेंशन किए थे।
The first day of February cried Mrs Bucket. Mrs Bucket चिल्लाते हुए बोलती हैं फेब्रुअरी का first day but that's tomorrow लेकिन वो तो कल है। Today is the last day of January I know it is आज तो जनवरी का आखिरी दिन है, मुझे अच्छे से पता है। You are just in time shouted Grandpa Joy. Grandpa Joy Charlie से बोलते हैं कि तुम्हें टाइम पे रेडी होना है, टाइम पे सारे काम करने हैं। There is not a moment to lose तुम्हें कोई भी टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, कोई भी मोमेंट अपना ख़राब नहीं करना चाहिए। You must start making preparation at once तुम्हें अभी से ही तैयारियाँ शुरू कर देनी चाहिए। वॉश योर फेस अपना चेहरा धो कॉम योर हेयर अपने बाल बनाओ स्क्रब योर हैंड अपने हाथों को साफ करो, अच्छे से रगड़ो। ब्रश योर टीथ अपने टीथ को ब्रश करो अच्छे से। ब्लो योर नोज़ अपनी नोज़ को ब्लो करो। कट योर नेल्स अपने नेल्स को कट करो, अपने शूज़ को पॉलिश करो, शर्ट को आयरन करो। And for heaven sakes get all the mud off your pants और भगवान के लिए अपनी पैंट से जितनी भी धूल है उसको हटा दो। You must get ready my boy तुम्हें अच्छे से तैयार होना चाहिए मेरे बेटे। You must get ready for the biggest day of your life तुम्हें अपनी ज़िंदगी के सबसे बड़े दिन के लिए अच्छे से रेडी होना चाहिए। Now don't over excited yourself grandpa Mrs Bucket said. तब चार्ली की मदर बोलती हैं मिसेस बकेट ग्रैंडपा से कि आप इतना ज़्यादा ओवर एक्साइटेड मत होइए and don't fluster poor Charlie और चार्ली को भी परेशान मत करिए, उसे मत डराइए। We must all try to keep very calm हम सब देखो, हम सब भी तो शांत हैं ना, तो आप भी आराम से चिल रहिए। Now the first thing to decide is this हमें सबसे पहले ये चीज़ डिसाइड करना है that who is going to go with Charlie to the factory कि चार्ली के साथ फैक्ट्री में कौन जा रहा है। I will shouted Grandpa Joy. Grandpa Joy बोलते हैं मैं जाऊंगा। Leaping out of the bed once again bed से कूदते हुए बोलते हैं कि मैं जाऊंगा चार्ली के साथ चॉकलेट फैक्ट्री में। I will take him मैं उसको साथ लेकर जाऊंगा। I will look after him मैं उसका ध्यान रखूंगा। You leave it to me तुम उसे मुझ पर छोड़ दो। Mrs Bucket smiled at the old man and then she turned to her husband and said, How about you dear? Don't you think you ought to go? फिर मिसेस बकेट स्माइल करती हैं और फिर बाद में अपने हस्बैंड की तरफ देखते हुए बोलती हैं, आप बताइए, आप क्या सोचते हैं कि आप जाएंगे? Mrs Bucket said gently, mind you I had love to go, it's a tremendous exciting. फिर मिस्टर बकेट बोलते हैं कि हाँ मैं भी जाना चाहता हूँ, वहाँ पे जाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है और बहुत ही एक्साइटिंग होगा। But on the other hand I believe that the person who really deserve to go most of all all is Grandpa Joy himself. लेकिन फिर वो बाद में बोलते हैं मैं भी जाना चाहता हूँ, लेकिन हम सब में जो सबसे ज़्यादा एक्साइटेड है और जिसको जाना चाहिए वो ग्रैंडपा जॉय हैं।
Provided of course that he feels well enough. देखो वो अभी कितना अच्छा महसूस कर रहे हैं। Yippee! Shouted Grandpa Joy, seizing Charlie by the hands and the dancing round the room. बस जैसे ही ग्रैंडपा को पता चलता है कि मैं चार्ली के साथ जा रहा हूँ तो वो बहुत खुश हो जाते हैं और चार्ली का हाथ पकड़ के पूरे रूम में डांस करना, गोल गोल घूमना, गोल गोल घूमते हुए डांस करना शुरू कर देते हैं। He certainly seems well enough. अब वो बिल्कुल ठीक दिखते हैं। Mrs Bucket said laughing. Mrs Bucket थोड़ा स्माइल करते हुए बोलती हैं कि अब ग्रैंडफादर बिल्कुल ठीक लग रहे हैं। Yes, perhaps Grandpa Joy shouted, should be the one to the go with him. हम सब में ग्रैंडपा जॉय हैं जिनको चार्ली के साथ जाना चाहिए। I certainly can't go myself and leave the other three old people all alone in the bed for a whole day. मैं चार्ली के साथ नहीं जा सकती क्योंकि अगर मैं चार्ली के साथ जाऊंगी तो घर में जो और थ्री ओल्ड पेरेंट्स हैं उनका पूरा दिन ध्यान कौन रखेगा। एट that point तभी there came a loud knock on the front door. तभी दरवाजे पर एक आवाज़ होती है। Mr. Bucket went to the open it and the next moment swarms of the newspaper man and the photographers were the pouring into the house. तो जैसे मिस्टर बकेट वहाँ पर जाते हैं, गेट पर दरवाज़ा खोलते हैं, तो तभी बहुत बड़ी, बहुत ज़्यादा भीड़ होती है न्यूज़पेपर मैन और फोटोग्राफर्स की, जो अंदर धक-, धकेलते हुए खुद को अंदर की तरफ धकेलते हैं, मतलब घर में घुसते हैं। They had traced out the finder of the fifth golden ticket. वो फिफ्थ गोल्डन टिकट जीतने वाले को ट्रेस करते हैं, मतलब ढूंढते हैं। And now they all wanted to get the full story for the front page of the morning papers. और वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो मॉर्निंग के लिए फ्रंट पेज स्टोरी क्रिएट, मतलब उससे जानना चाहते हैं कि कैसे जीता टिकट, क्या करोगे, क्या प्लानिंग है, सारी चीज़ों को कंफर्म करने के लिए वो चार्ली से सारी, अ, इंफॉर्मेशन लेते हैं, प्लानिंग वगैरह कंफर्म करना और like that. It must have been nearly midnight before Mr. Bucket was able to get rid of them. Mrs. Bucket को उन्हें, अ, फोटोग्राफर्स और जो न्यूज़पेपर वाले थे उनसे फ्री होने में, उनसे चार्ली को फ्री करने में आधी रात हो गई। And then so that Charlie could go to the bed. और उसके बाद उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि जिससे चार्ली अपना आराम से जाके सो सकता था। मतलब आधा, अ, मोस्ट ऑफ टाइम जब न्यूज़पेपर मैन और फोटोग्राफर्स ने लिया, फिर जब मिडनाइट हो गई, रात के बारह बज गए, तब मिस्टर बकेट ने उन्हें वहाँ से बोला, जाने के लिए बोला। ऐसा उन्होंने इसलिए किया जिससे चार्ली अपनी प्रॉपर, अ, नींद ले और कल टाइम से अपनी उस चॉकलेट फैक्ट्री में जाए।
सो ये होती है यहाँ पे स्टोरी कंप्लीट। मुझे बहुत अच्छी लगी एंड सीरियसली अगर मुझे भी कोई ऐसा टिकट मिल जाए तो मैं तो बहुत इंजॉय करूँगी। So I really like this story and please tell me how's the story according to you. आपको कैसी लगी, आपने क्या इसको फील किया, एक्सपीरियंस किया, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। And thank you so much for watching this complete video and have a good day.